दोस्तों आज के video में हम बात करने वाले हैं Xiaomi की तरफ से इंडिया में आने वाली Redmi की मोस्ट अवेटेड और मोस्ट पॉपुलर सीरीज का। आज के video में हम बात करने वाले हैं Redmi Note ten series के बारे में। और Redmi की जो Note series है भाई इंडिया में बहुत बिकती है यार, मतलब हर तीसरे चौथे आदमी के पास देखो तो Note series में से एक फोन निकल आता है। और अगर आंकड़ों की भी अपन बात करें ना तो लगभग हंड्रेड मिलियन के आसपास Note series के फोन Xiaomi India में बेच चुका है। मतलब Note series को काफी ज्यादा पसंद किया जाता है इंडिया के अंदर। और Redmi Note series तैयार है लॉन्च के लिए। आज के video में हम बात करने वाले हैं Note series के दो फोन्स के बारे में, Redmi Note ten और Note ten Pro के बारे में। इस बार शायद आपको Note ten Pro Max देखने के लिए नहीं मिलेगा, Note ten और Note ten Pro ही आपको देखने के लिए मिलेंगे और उसके लाइटर वेरिएंट कुछ भी आ सकते हैं। भाई नेमिंग कन्वेंशन आपको पता है, कंपनी कुछ भी कर सकती है, तो भाई लाइटर वेरिएंट आ सकते हैं। लेकिन अभी की तारीख में ये चीज सुनने में आ रही है कि Note ten और Note ten Pro आपको देखने को मिलेंगे। आज के video में हम बात करेंगे इन्हीं दोनों फोन के स्पेसिफिकेशंस के बारे में। ऑलमोस्ट कंफर्म स्पेसिफिकेशंस है, किस प्राइस पॉइंट पर इंडिया में आ सकते हैं, कब इंडिया में आने वाले हैं और क्या लेने लायक फोन रहेंगे या नहीं रहेंगे, सारी चीजें इस video में डिस्कस करने वाले। तो फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन वीडियो को स्टार्ट करने के पहले लाइक टारगेट सेट करते हैं। लाइक टारगेट अपन रखते हैं दो सौ लाइक्स का। I hope आप कंप्लीट कर दोगे। फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है यश और pro tech village चैनल में आपका स्वागत है। स्टार्ट करते हैं भाई बातचीत को और बात करते हैं सबसे पहले फोन के बिल्ड क्वालिटी एंड डिजाइन की। सुनने में ऐसा आ रहा था कि भाई Xiaomi की तरफ से भी हमको Redmi Note ten जो सीरीज है वहां पर हमको प्लास्टिक बिल्ड देखने के लिए मिलने वाली है, लेकिन ऐसा नहीं होने वाला है जहां तक मेरी उम्मीद है, क्योंकि जो M I ten T Lite का लॉन्च हुआ है वही इंडिया में भाई Redmi Note ten बन करके आने वाला है। और वहां पर हमको मस्त वाली ग्लास बिल्ड दी गई है, कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास फाइव का बैक दिया गया है, कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास फाइव का ही फ्रंट दिया गया है। फ्रेम हालांकि यहां पर आपको प्लास्टिक की देखने के लिए मिलती है, लेकिन बिल्ड क्वालिटी फोन की वहां पर अच्छी दी गई है। और कुछ इसी तरह की बिल्ड क्वालिटी हमको यहां पर Redmi Note ten और Note ten Pro में हमको देखने को मिलेगी। और Note nine Pro Max और Note nine Pro में भी हमको काफी अच्छी बिल्ड क्वालिटी देखने के लिए मिली थी, फुल ग्लास बिल्ड मिली थी। तो यहां पर भी उम्मीद है कि कुछ इसी तरीके की आपको बिल्ड क्वालिटी मिलेगी। बिल्ड क्वालिटी से आपको कोई भी शिकायत नहीं होने वाली है। डिजाइन की अगर बात करते हैं तो थोड़ा थोड़ा पोको एक्स थ्री से मिलता जुलता डिजाइन यहां पर लग रहा है, लेकिन एग्जैक्टली वैसा नहीं है। यहां पर आपको क्वाड कैमरा सेटअप दिया गया है सर्कुलर कटआउट में और फ्लैश को साइड में किया गया है। पोको एक्स थ्री में आपको फ्लैश वहीं पर मिलता है सर्कुलर कटआउट में, यहां पर साइड में फ्लैश है। चार कैमरा आपको सर्कुलर कटआउट में मिलते हैं। एम आई की ब्रांडिंग नीचे की तरफ दी गई है और फ्रंट में बात करते हैं तो बीचों बीच एक बिंदी लगाई गई है डिस्प्ले में और हल्की सी आपको चिन देखने के लिए मिलती है।
ओवरऑल बिल्ड एंड डिजाइन अच्छी है फोन की, बिल्ड क्वालिटी काफी अच्छी है, डिजाइन भी देखने में काफी अच्छा लग रहा है। डिस्प्ले की अगर बात करें भाई तो दोनों फोन में आपको सेम डिस्प्ले देखने के लिए मिलेगा। Six point six seven inches का full H D plus resolution के साथ में आने वाला I P S L C D panel यहां पर दिया गया है। जी हाँ, Xiaomi अभी तक सुपर एमोलेड की तरफ नहीं गया है Note ten series में। यहां पर आपको I P S L C D panel मिलेगा, लेकिन अच्छी बात यह है कि यहां पर आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने के लिए मिलेगा। Same display Poco X three के अंदर हमको देखने को मिलता है, वही का वही डिस्प्ले यहां पर देखने के लिए मिलेगा। ट्वेंटी एस टू नाइन का एस्पेक्ट रेशो है, three ninety five P P I की पिक्सल डेंसिटी है, फोर फिफ्टी नीट्स की ब्राइटनेस यहां पर आपको मिलती है, एच डी आर टेन का सपोर्ट मिल जाता है। ओवरऑल डिस्प्ले क्वालिटी यहां पर काफी अच्छी दी गई है। हालांकि एमोलेड नहीं दिया गया है, लेकिन एमोलेड में खड्डा करना मतलब प्राइस बढ़ाना होता है भाई। यहां पर आपको मस्त छोटी सी बिंदी के साथ में I P S L C D panel देखने के लिए मिलता है। डिस्प्ले क्वालिटी यहां पर अच्छी दी गई है, दोनों फोन में आपको सेम डिस्प्ले देखने के लिए मिलेगा। अब बात करते हैं भाई फोन के परफॉर्मेंस की। दोनों फोन में आपको अलग अलग प्रोसेसर देखने के लिए मिलेंगे। अब ये जो गणित है ये वैसे ही हो रहा है जैसा Note eight series में हुआ था कि Note eight जो था वहां पर Qualcomm का प्रोसेसर था, Note eight Pro जो था वहां पर MediaTek का प्रोसेसर था। यहां पर भी कुछ वैसे ही होने वाला है। Note ten जो है वहां पर Qualcomm का प्रोसेसर मिलेगा आपको, Qualcomm Snapdragon seven fifty G processor, five G processor है, एट नैनोमीटर पर बना हुआ प्रोसेसर है, टू पॉइंट टू गीगाहर्ट्ज की पीक क्लॉक स्पीड देता है, क्रायो फाइव सिक्सटी कोर्स आपको मिलते हैं। सी पी यू की परफॉर्मेंस तगड़ी मिलेगी। जी पी यू के लिए Adreno छह सौ उन्नीस जी पी यू यहां पर आपको देखने के लिए मिलता है, जो कि आपको अच्छी गेमिंग करवा देगा। Seven thirty, seven thirty two G से बेटर गेमिंग परफॉर्मेंस यहां पर आपको मिलेगी, तो गेमिंग में भी आपको कोई समस्या नहीं आने वाली है। और बात, बात करें अपन यहां पर रैम एंड स्टोरेज की, तो L P D D R four X RAM मिलेगी, U F S two point one वाला स्टोरेज मिलेगा। तो ओवरऑल परफॉर्मेंस आपको Note ten के अंदर काफी अच्छी मिलेगी। इसके बाद अगर बात करें Note ten Pro की, तो यहां पर आपको MediaTek का MediaTek Dimensity eight twenty processor देखने के लिए मिल सकता है, जिसका हम बहुत ज्यादा वेट कर रहे हैं भाई इंडिया में कि Dimensity processor हमको कब देखने को मिलने वाले हैं। तो भाई Redmi Note ten Pro के अंदर हमको Dimensity eight twenty देखने के लिए मिल सकता है। एट ट्वेंटी जो है सेवन नैनोमीटर पर बना हुआ प्रोसेसर है, चार कोर मिलते हैं ए सेवेंटी सिक्स वाले टू पॉइंट सिक्स गीगाहर्ट्ज की क्लॉक स्पीड पर, और एन टू टू स्कोर इसका जाता है चार लाख पंद्रह हजार के आसपास। ओवरऑल भाई प्रोसेसर काफी अच्छा है। जी पी यू की बात करते हैं तो ARM Mali G fifty seven G P U मिलता है, जो कि सेवन नैनोमीटर का जी पी यू, और गेमिंग की परफॉर्मेंस आपको काफी अच्छी देता है, तो गेमिंग से भी आपको कोई शिकायत नहीं होने वाली है। L P D D R four X RAM मिलेगी आपको, U F S two point one और टू पॉइंट टू दोनों टाइप की स्टोरेज मिलेगी। यहाँ पर सिक्स सिक्सटी फोर वाले वेरिएंट में आपको U F S two point one वाला स्टोरेज मिलेगा और सिक्स वन ट्वेंटी एट वाले में आपको U F S two point two वाला स्टोरेज मिलेगा दोनों फोन के अंदर। तो यहाँ पर ओवरऑल परफॉर्मेंस दोनों फोन से आपको काफी अच्छी मिलेगी। दोनों फोन फाइव जी कैपेबिलिटीज के साथ में आपको इंडिया में देखने के लिए मिलने वाले हैं। परफॉर्मेंस के मामले में आपको कोई भी शिकायत नहीं रहने वाली है। कैमरास की अगर बात करते हैं, यहां पर आपको क्वाड कैमरा सेटअप देखने के लिए मिलेगा दोनों फोन में। पीछे की तरफ यहां पर चौसठ मेगापिक्सल का आपको प्राइमरी कैमरा देखने के लिए मिलेगा, उसी के अलावा आठ मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड मिलेगा और दो दो मेगापिक्सल के एक मैक्रो कैमरा और एक आपको डेप्थ सेंसर मिलेगा।
जो कि मेरे को सही नहीं लग रहा है भाई। यहाँ पर हो सकता है इंडिया में जब आए तो कैमरा सेटअप थोड़ा सा इसका इंप्रूव्ड रहे, क्योंकि जो हमारी नोट नाइन सीरीज है वहां पर हमको फाइव मेगापिक्सल का मैक्रो मिलता है, यहाँ पर दो मेगापिक्सल का मैक्रो दिया गया है, तो हो सकता है इंडिया में उसको फाइव मेगापिक्सल का कर दिया जाए। ओवरऑल कैमरा की अगर बात करेंगे तो चार कैमरे का सेटअप मिलता है और जैसा आजकल फोन्स में हमको देखने के लिए मिल रहा है वैसे ही कैमरा सेटअप है, कुछ नया उसके अंदर आपको देखने को नहीं मिलता है। फ्रंट में अगर बात करते हैं तो Redmi Note nine series की तरह ही यहाँ पर Note ten में आपको सोलह मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा और Note ten Pro में आपको बत्तीस मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने के लिए मिल सकता है। ओवरऑल कैमरा मॉड्यूल यहाँ पर आपको अच्छा देखने के लिए मिलेगा दोनों फोन के अंदर, कोई शिकायत आपको नहीं होने वाली है। बैटरी की अगर बात करते हैं तो अब ऐसा सुनने में आ रहा है कि दोनों में बैटरी साइज आपको अलग अलग देखने को मिलेगा, लेकिन मुझे ऐसा नहीं लगता है। इंडिया जब आएंगे दोनों फोन तो मुझे लगता है दोनों फोन में आपको पांच हज़ार एम एच की बैटरी देखने के लिए मिलेगी। उसी के साथ में चार्जिंग की अगर बात करें तो Note ten में आपको अठारह वॉट की चार्जिंग मिल सकती है और Note ten Pro जो है वहां पर आपको तैंतीस वॉट की फास्ट चार्जिंग देखने को मिलेगी। तो ओवरऑल बैटरी मॉड्यूल भी दोनों फोन के अंदर काफी अच्छा आपको देखने के लिए मिलता है, अच्छी बैटरी साइज मिलती है, चार्जिंग टेक्निक अच्छी मिलती है। लेकिन Note ten में थोड़ी सी और फास्ट चार्जिंग अगर दे दी जाएगी तो वो अच्छा रहेगा। Note ten Pro से आपको कोई शिकायत नहीं है, Note ten के अंदर आपको थोड़ी सी और बेटर चार्जिंग पावर दे देनी चाहिए और ज्यादा बढ़िया बात हो जाएगी। चार्जिंग करने के लिए दोनों फोन में आपको टाइप सी वाला पोर्ट मिलेगा और हमारा प्यारा दुलारा सबका प्यारा three point five M M jack भी आपको दोनों फोन में देखने के लिए मिलेगा, ये काफी अच्छी बात है। उसी के अलावा बात कर ले तो यहाँ पर आपको स्टीरियो स्पीकर्स का सपोर्ट मिल सकता है, हाई रेस सर्टिफिकेशन के साथ में आता है, तो ऑडियो क्वालिटी भी काफी अच्छी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। उसके अलावा बात करें यहाँ पर सिक्योरिटी की, प्राइवेसी की, तो दोनों फोन में आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने के लिए मिलेगा, फेस अनलॉक का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, छुटर पुटर इधर उधर के सारे सेंसर आपको देखने के लिए मिल जाएंगे, I R blaster आपको दोनों फोन में देखने के लिए मिलेगा। और सॉफ्टवेयर एंड की अगर बात करें तो ये वाले जो फोन है ये आपको एंड्रॉइड इलेवन पर देखने के लिए नहीं मिलने वाले हैं, क्योंकि ये Xiaomi की स्ट्रेटेजी रहती है कि जब भाई एंड्रॉइड टेन अब जाने वाला है ना, तो Xiaomi क्या करेगा, इन फोन में आपको एंड्रॉइड टेन डाल के देगा, फिर एंड्रॉइड इलेवन का अपडेट भी देगा और साल भर बाद इलेवन एंड्रॉइड ट्वेल्व का अपडेट दे देगा। तो क्या हो गया कि Xiaomi ये बोल देगा भाई हमने दो अपडेट दिए, दो एंड्रॉइड वर्जन स्किप करें। तो ये Xiaomi की स्ट्रेटेजी है, यहां पर आपको एंड्रॉइड टेन पर फोन मिलेगा और out of the box M I U I twelve आपको फोन के अंदर देखने के लिए मिल जाएगा। ओवरऑल अगर स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो स्पेसिफिकेशंस काफी अच्छे हैं। हाँ, एक चीज और, दोनों फोन के अंदर आपको डेडिकेटेड माइक्रो एस डी का स्लॉट देखने के लिए मिलेगा, मतलब दो सिम लगा पाएंगे और एक मेमोरी कार्ड आप लगा पाएंगे। दोनों फोन के अंदर आपको फाइव जी का सपोर्ट मिलेगा, जो कि हमारे लिए कोई काम का नहीं है कम से कम एक साल तक, तो ये चीज थोड़ी सी हमको ध्यान रखनी है। हालांकि Xiaomi के फोन जो है वो फाइव जी रेडी फोन आपको मिलेंगे। इन केस अगर इंडिया में फाइव जी आ जाता है और ये फोन आपके पास में है तो आप तुरंत उसका मजा ले पाएंगे।
ओवरऑल फोन काफी अच्छा लग रहा है भाई। अगर बात करें यहाँ पर वेरिएंट्स की तो दो वेरिएंट में फोन देखने के लिए मिला है अभी तक, छह जीबी प्लस चौंसठ जीबी, छह जीबी प्लस एक सौ अट्ठाईस जीबी। और प्राइस पॉइंट कुछ निकल के आया नहीं है कि इंडिया में कहां पर आने वाला है, लेकिन इस बार आप एक्सपेक्ट मत करो कि Redmi Note nine जैसे प्राइस होने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पर दोनों फोन आपको इस बार पंद्रह हज़ार के ऊपर ही देखने के लिए मिलेंगे। जो Redmi Note nine वाली सीरीज थी तो Note nine Pro हमको तेरह हज़ार चौदह हज़ार में मिल गया था, लेकिन अब ऐसा नहीं होने वाला है, दोनों फोन पंद्रह हज़ार से ऊपर ही मिलेंगे। मैं तो ये बोलूंगा भाई सत्रह हज़ार के ऊपर जाने वाले हैं दोनों फोन, तो इस चीज को लेकर के आपको थोड़ा सा तैयार रहना पड़ेगा। हालांकि फोन के स्पेसिफिकेशंस काफी अच्छे लग रहे हैं, दोनों फोन के स्पेसिफिकेशंस काफी अच्छे लग रहे हैं। आप मेरे को कमेंट करके बताओ भाई कि स्पेसिफिकेशन के हिसाब से आपको क्या लगता है कि दोनों फोन के इंडिया में प्राइस क्या होना चाहिए, कमेंट करके मेरे को जरूर से बता देना। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन दबा देना, ऑल वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचे आपको तुरंत से। मैं मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।